तो सेक्शन 16 तक हम लोगों ने देख लिया था और हमने अब हम आ रहे हैं सेक्शन 17 पर, जहाँ पर हम बात कर रहे हैं apportionment of credit and blocked credit. तो इन दोनों के बारे में बातचीत करते हैं। सेक्शन 17 सब सेक्शन 1 क्या कहता है? Where the goods और service और both are used by registered person partly for the purpose of business and partly for other purpose, the amount of credit shall be restricted to such use of input tax as is attributable to the purpose of business. अब इसमें रटने की तो कोई बात ही नहीं है, समझने की बात है कि आपको जो gst डिपार्टमेंट है वो ITC क्यों दे रहा है, क्योंकि उसको जब आप बेचते हैं या बिजनेस के लिए यूज करते हैं फिर आगे बेचते हैं, तो वहाँ से जब आउटपुट टैक्स होता है तो वो गवर्नमेंट की जेब में आ जाता है, तो इसलिए ITC मिल रहा है। अब उसे आप बिजनेस के लिए यूज ही नहीं कर रहे, आप घर पे ले जा रहे हो, तो वहाँ ITC कहाँ से आपको मिल जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट को आगे तो टैक्स आ नहीं रहा, तो आपको ITC किस खुशी में मिलेगा, तो वो नहीं मिलेगा। तो जितना आप बिजनेस के लिए यूज करोगे उतने पे ITC मिलेगा, जितना अदर देन बिजनेस यूज करोगे उस पर ITC नहीं मिलेगा आपको। सेकंड सेक्शन 17 सबसेक्शन 2 कहता है where the goods और service और both are used by registered person partly for effective taxable supply including zero rated supply और under the IGST and partly for the effective exempt supply, the amount of credit shall be restricted to the taxable supply. तो यहाँ पर भी सीधी सी बात हो गई। पहले में 17(1 में बोला बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो और नॉन बिजनेस, तो नॉन बिजनेस वाला नहीं मिलेगा, बिजनेस वाला ITC मिलेगा। बिजनेस में अब सेक्शन 17(2 कह रहा है बिजनेस में दो बात है, taxable supply including zero rated, क्योंकि जीरो रेटेड भी टैक्सेबल supply होती है, वहाँ जीरो रेटेड देने का मतलब यही है कि आपको ITC मिल सके। आपको ये बात समझने की है। जीरो रेटेड का मतलब क्या, उसे ये क्यों नहीं कहा एग्जेम्प्ट है, इसीलिए नहीं कहा एग्जेम्प्ट है क्योंकि एग्जेम्प्ट बोल दिया तो आपको ITC नहीं मिलेगा, और जीरो रेटेड बोल दिया तो आउटपुट टैक्स नहीं है लेकिन आपको ITC मिल जाएगा। तो अगर आपने सेल करी है, supply करी है जिसमें जीरो रेटेड मतलब टैक्सेबल है, नॉन टैक्सेबल है, तो नॉन टैक्सेबल पर नहीं मिलेगा, टैक्सेबल पर मिलेगा। ये 17(2 बोलता है। 17(3, the value exempt supply under section 2 shall be such as may be prescribed and shall include supply on which recipient is liable to pay tax on, uh, reverse charge, uh, basis, transaction, security, sale of land and subject to clause B of paragraph 5 of schedule second sale of building. तो ये कह रहा है कि जो एग्जाम supply है सबसेक्शन 2 में वो बताया जा सकता है क्या है, उसके अंदर क्या आएगा।
Shall include supply on which the recipient is liable to pay tax on reverse charge basis, transaction in securities, sale of land and subject to clause B of paragraph 5 of sale of building. तो ये सब चीजें हैं जिसके ऊपर आपको ITC. एक्सप्लेनेशन क्या है? For the purpose of this section the expression value of exempt supply shall not include the value of activity और transaction in schedule third except those specified in paragraph 5 of the said schedule. तो इन सब के बारे में बातचीत करते हैं। तो हमने जब रिवीजन किया था तो हमने ये देखा था स्केड्यूल 1 में लिखा है supply विदाउट कंसिडरेशन, कंसिडरेशन नहीं है तो भी उसको supply माना जाएगा और उस पर gst लगेगा। शेड्यूल सेकंड में था कि supply ऑफ goods क्या है और supply ऑफ services क्या है, और शेड्यूल थर्ड था नॉन supply, मतलब जिसको supply माना ही नहीं जाएगा। supply services एम्प्लॉय एम्प्लॉयर को दे रहा है या कोर्ट की है, एमपी एमएलए की, तो ये सब हमारे शेड्यूल 1 2 3 है। तो याद रखना है आपको हर जगह schedule 1 supply without consideration, जहां पर कंसिडरेशन नहीं होने के बावजूद gst लगता है। और स्केड्यूल 2 में ये बताया गया क्या है supply ऑफ goods और supply ऑफ services, और शेड्यूल थर्ड में बताया गया है किन पर supply है ही नहीं और उस पर gst लगता ही नहीं है। ठीक है, अभी हम डिटेल भी इसकी पढ़ने वाले हैं। आगे लिखा है सब सेक्शन 5 में, notwithstanding anything contained in section 16(1 and 18(1, ITC shall not be available in respect of following. ये कह रखा है जो भी लिखा है उसे भूल जाओ, इन चीजों पर ITC आपको नहीं मिलेगी। Motor vehicle for transportation person having approved seating capacity of not more than 13% except when they are used for making the following supply, namely further supply of motor vehicle, uh, transportation of passenger और imparting training on driving such motor vehicle. तो ये क्या रखा है कि अगर मोटर व्हीकल है और वहां 13 तक लोग हैं, नॉट मोर देन 13, 13 से ज्यादा तो एक तरीके से बसेस वगैरह हो जाएंगी ना? तो अगर 13 से ज्यादा नहीं है तो इसका मतलब वो, अ, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पर्सन के लिए इस्तेमाल हो रही है, 13 से ज्यादा नहीं है तो बहुत बड़ी गाड़ियां तो नहीं है।
तो उन पर आपको ITC नहीं मिलेगा। लेकिन लेकिन अगर further supply of such motor vehicle, अगर वो मोटर व्हीकल की supply के लिए मोटर व्हीकल यूज हो रही है या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर के लिए यूज हो रही है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर का मतलब कि वो बिजनेस पर्पस के लिए यूज हो रही है, या ट्रेनिंग या ड्राइविंग स्कूल होते हैं, इन सब के लिए यूज हो रही है, तो आपको ITC मिल जाएगा, वरना नहीं। मतलब आपने अपने पर्सनल यूज के लिए खरीदी तो आपको ITC नहीं मिलेगा। द सेंस ये हो गया। ऐसे ही वेसल एयरक्राफ्ट पर नहीं मिलेगा, एक्सेप्ट जब वो यूज होगा further supply, transportation passenger, training, और एक एक्स्ट्रा है फ्लाइंग ऑफ, मतलब training on the navigating such vessels और imparting training on flying such. तो वेसल और एयरक्राफ्ट के भी लगभग वही चीज है, एक एडिशनल है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ goods. जो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ goods है वो बात ऊपर नहीं लिखी थी, है ना, यहाँ पर लिखी हुई है। और services of general insurance, servicing, repair, maintenance in so far as they relate to motor vehicles, vessel और एयरक्राफ्ट जो भी ऊपर लिखे हुए हैं, provided that the ITC in respect of such services shall be available where motor car, vehicles, vessel और aircraft are used for the purpose of specified therein. मतलब कि अगर जो ऊपर है जिन पर ITC मिलता है, अगर उनकी सर्विसिंग ये वो सब है तो उस पर भी मिल जाएगा। Where received by taxable person engaged in the manufacturing of such vehicle और in supply of general services. तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि जो ITC जो है वो अगर आपका मैन्युफैक्चरिंग करते हैं आप इन प्रोडक्ट्स की तो भी आपको मिल जाएगा, और सर्विसिंग, क्योंकि आपका बिजनेस ही यही है। The following supply of goods और services और both food and beverages, outdoor catering, beauty treatment, health services, cosmetic, plastic surgery, leasing, renting, hiring, motor vehicle, vessel, except when used for the purpose of their life insurance and health insurance, provided that, अभी हम ये सेक्शन पढ़ रहे हैं, एक बार इसको एनालाइज करेंगे तो और अच्छे से, क्योंकि with example illustration. Provided that the ITC in respect of such goods or services or both shall be available where the inward supply of goods or services is used by registered person for making an outward taxable or same category as a uh, element of a taxable composite and mixed supply. अभी हम एक तरीके से पढ़ रहे हैं सेक्शन में क्या लिखा है, एक बार हम देख लें, हाँ भाई ये है, फिर हम इसको analyse. Membership of a club, health, fitness, travel benefit extend, employee on vacation, provided that ITC in respect of such goods or service or both will be available where is obligatory for an employer to provide the same to the employee जाएगा। Work contract service When supply for construction of an immovable property. तो ये हमें अभी लग रहा है कि यार ये क्या है, बोरियत है, ये क्या list चलती हुई जा रही है। तो एनालिसिस में आप थोड़ा सा विद एग्जांपल करेंगे और इसके जब शॉर्ट नोट्स बना लेंगे और हम रिवीजन भी करेंगे तो आपको ये इतना मुश्किल नहीं। तो अभी एक बार हम देख रहे हैं वर्क कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड है और कंस्ट्रक्शन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, goods और service on which tax has been paid under section 10, goods or services by non-resident taxable except on goods imported by him, personal consumption के लिए है, goods lost stolen है, फ्री सैंपल में बांटा। तो ये गवर्नमेंट ने प्रेस्क्राइब द मैनर जहाँ पर आपको ये बांटना है किस तरीके से। तो जैसे for the purpose of plant and machinery का क्या मतलब है वो बता रखा है। तो इसको एनालाइज करके समझते हैं क्योंकि ये ऐसे तो मज़ा नहीं आएगा। एनालिसिस देखते हैं, तसल्ली से आराम से समझते हैं क्या है। तो सेक्शन 17 हमें बताता है कहाँ पर आपको ITC मिलेगा, कहाँ नहीं मिलेगा, कहाँ इसको अपोर्शनमेंट करना है, कहाँ रेस्ट्रिक्शंस हैं। तो वहाँ पर ITC जो है वहाँ पर बता रखा है कि ब्लॉकिंग ऑफ ITC है, कैसे है, इस सब के लिए। तो पहले हम बात करते हैं section 1 and 2, sub section 1 and 2 of section 17, apportionment of ITC. The fundamental principle of credit scheme under value added tax is that paid on input, input service and capital goods can be availed as a credit only when the output is taxable. क्योंकि देखो इसका फंडामेंटल आप समझिए, मैंने ये माल खरीदा, इस पे हजार रुपए का माल लिया, gst दिया और ये gst गवर्नमेंट की जेब में पहुंच गया, ठीक है। अब ये मेरे, मेरे लिए input gst है। अब मैंने इसको सपोज ना बेचा ना कुछ और आउटपुट gst मान लिया इस पे है ही नहीं, तो गवर्नमेंट की जेब में और कुछ तो आया नहीं। अब गवर्नमेंट की जेब में केवल हजार रुपए आए थे और कुछ आया नहीं। अब मैं कहूँ जी हजार रुपए मैं किसी और सेल से सेट ऑफ कर दूं, इसको तो बेचा ही नहीं या कुछ करा नहीं, तो गवर्नमेंट कहाँ से दे देगी आपको ITC जब गवर्नमेंट की जेब में आया नहीं। नॉर्मल केस में क्या होता है, ये हजार वाला जो माल बेचा था आपने, जब इस माल को बेचा था आपने तो आपने क्या करा, मान लिया इसे बेचा और बेचने पर आउटपुट gst जो थी वो थी मान लिया बारह सौ रुपये, तो गवर्नमेंट की जेब में बारह सौ रुपये आने हैं, हजार पहले ही आ चुके हैं, अब दो सौ रुपये गवर्नमेंट की जेब में और दे देते हैं, हजार रुपये यहाँ से ITC ले लेते हैं। तो गवर्नमेंट की जेब में दो सौ रुपये और आए, हजार पहले आ चुके हैं, तो गवर्नमेंट की जेब में टोटल बारह सौ आ गए और बारह सौ ही गवर्नमेंट चाहती है। अब आप ये कहने लगे हैं कि हमने अब तो कुछ भी नहीं देना है, बारह सौ नहीं जीरो, और आप कहें जी अब देना है जीरो और जो पहले का था वो हजार माइनस कर देंगे, तो माइनस हजार मतलब गवर्नमेंट की जेब में जो हजार आया वापस ले लिया, तो गवर्नमेंट की जेब में तो जीरो पहुंचा। तो गवर्नमेंट थोड़ी ना कहेगी कि भैया जीरो का मतलब ये है कि अब पहले जो दे चुका वो भी वापस ले लो। गवर्नमेंट कहती है अगर ये हजार रुपए आपने हमें दे दिए तो इसका क्रेडिट तभी मिलेगा जब आप और आगे जमा करो, अदरवाइज नहीं। तो ये फंडामेंटल रूल है, ये जो बता रखा है फंडामेंटल प्रिंसिपल है कि आपको ITC तभी मिलेगा जब उस पे आउटपुट टैक्स, आउटपुट टैक्सेबल है। अगर वो एग्जेम्प्ट है तो आपको कैसे मिलेगा? Thus when tax is not payable on output, credit आपको कभी भी, ये एक फंडामेंटल रूल है, ये आपको समझना चाहिए। Accordingly, ITC under GST can be availed and utilized for payment of tax on output supply. ये तो हमें पता ही है, आउटपुट supply के ऊपर आपको क्रेडिट मिले। Consequently, ITC cannot be availed when tax is not payable on output supply, that is on exempt supply. Exempt supply है तो आपको ITC. The only exception to the above principle is zero rated supply where ITC is available even if no tax is payable, क्योंकि वो zero rated, zero rated मतलब taxable. ITC के हिसाब से उसे taxable. If taxable person is making both taxable and exempt supply, he is entitled to full credit of ITC in respect of input service and capital goods exclusively used for taxable supply, and no credit at all can be availed for input services or goods or capital goods used exclusively used for exempt supply. इसका मतलब क्या है? मान लिया मैं जो supply कर रहा हूं इसमें से कुछ टैक्सेबल है और कुछ एग्जेम्प्ट, और मुझे पता है इसमें से कितना input इसके लिए है और कितना input इसके लिए है, ये मुझे पता है। एक्सक्लूसिवली उसके लिए यूज हो रहा है, एक्सक्लूसिवली इसके लिए यूज हो रहा है, तो इस पे ITC मिलेगा और इस पे ITC नहीं मिलेगा। जैसे इसकी अलग मशीन है, इसकी अलग मशीन है, तो मुझे पता है ना जो प्लांटर मशीनरी टैक्सेबल प्रोडक्ट बनाने के लिए यूज हो रही है उस पर ITC ले लूंगा, जो कैपिटल goods मेरे एग्जाम के लिए उस पर नहीं लूंगा। या मुझे पता रॉ मटेरियल input कौन सा इसका कौन सा उसका। अगर कॉमन input है मतलब मुझे अलग-अलग नहीं पता, तो input services या कैपिटल goods कॉमन है ना, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, प्रोपोर्शनेट ITC ही मिले।
ठीक है ना। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, उसे अपोर्शनमेंट करना पड़ेगा in the ratio value of taxable and exempt supply. तो मैं क्या करूँगा, मैंने ये देखूँगा भैया ये 10 लाख की सेल है, ये 5 लाख की supply है, तो टू वन के रेशो में दूँगा, two one, one by two by three ITC मिलेगा, वन बाय थ्री नहीं मिलेगा। तो ये मुझे वैल्यू ऑफ टैक्सेबल supply और एग्जेम्प्ट supply का रेशो निकालना पड़ेगा। Also, in case goods or services are used by taxable person partly for the business purpose and partly for non-business purpose, purpose is entitled to full credit. जो उसने बिजनेस पर्पस के लिए यूज करा है वो कोई भी क्रेडिट नहीं मिलेगा, जो नॉन बिजनेस के लिए मैं अपने घर पे ले गया कोई सामान उस पर नहीं मिलेगा, और जिस पर मैंने, अ, बिजनेस के लिए यूज करा उस पर मिलेगा। और अगर कॉमन input है तो रेशो में रेशो निकाल लूँगा, कितना बिजनेस के लिए यूज हुआ कितना नॉन बिजनेस के लिए। तो elaborate provision have been made in subsection 1 and 2 of section 17 and rule 42 43 ITC के लिए, जो हम फाइनल लेवल पर पढ़ते हैं, ये हमारे इस लेवल। लेकिन कुछ एग्जांपल देखते हैं जिससे आपको क्लियर हो। A registered person is in the business of manufacturing shoes. He gave 50 pair to his friends free of cost. ITC on input and input service to these 50 pair of shoes being used for non-business purpose will not be available. नहीं मिलेगा। रजिस्टर्ड पर्सन का जो मैन्युफैक्चर करता है उस पर 18% का gst लगता है, ठीक है, और एक प्रोडक्ट वाई बनाता है जिसमें निल rate ऑफ टैक्स है, और एक प्रोडक्ट एक्स जेड बनाता है जो एक्सपोर्ट करता है। अब देखो एक्स टेन एटीन परसेंट है, वाई भी जीरो रेटेड है, तो दोनों पे मिलेगा ITC, लेकिन जेड पे नहीं मिलेगा, है ना। सारे के सारे प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर्ड input कॉमन input से हो रहे हैं, तो ITC जो प्रोडक्ट वाई का है, जो जेड, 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 जो जेड का है वो नहीं मिलेगा। एक्सपोर्ट पे भी आपको निल rate ऑफ टैक्स, देखो यहाँ पर क्या था, जो आपका एक्सपोर्ट रहता है यहाँ पर ये एग्जेम्प्ट supply होना चाहिए, निल rate ऑफ टैक्स उसके बारे में आगे एग्जांपल के। अब है सेक्शन 17(5 में ब्लॉक्ड क्रेडिट क्या है। ITC of tax paid on almost every input, input services और capital goods used for supply of taxable goods services allowed under GST except a small list of item.
तो ये कह रखा है कि ITC आपको सब पे मिल जाएगा, लेकिन ये ब्लॉक्ड क्रेडिट है मतलब वहाँ नहीं मिलेगा, 17.5 में लिखा हुआ है। Thus, ITC on such items is not allowed even though the same may qualify as input, input service और capital goods जो बिजनेस के लिए यूज हो रहा है। सब पता है, सबको ठीक है, लेकिन फिर भी इन्होंने कहा नहीं मिलेगा तो नहीं मिलेगा। The block list of credit cover mainly item of personal consumption, input जो हमारा फॉर्मेशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी में होता है, क्योंकि इमूवेबल प्रॉपर्टी पर gst लगता नहीं है, तो अगर हम कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए input लगा रहे हैं तो उस पर भी हमें नहीं मिलेगा ITC. हाँ, प्लांट एंड मशीनरी पर मिल जाता है, टेलीकम्युनिकेशन टावर पाइपलाइन वगैरह है। तो ये कहने का मतलब है कि एक ब्लॉक्ड क्रेडिट है 17.5 में, उन पर आपको ITC नहीं। The various goods or service on which credit is blocked are discussed here and इन पर नहीं मिलेगा। तो motor vehicle and other conveyance and related services, जैसे उनका इंश्योरेंस है, उनकी सर्विसिंग है, उनकी रिपेयर है, उनकी मेंटेनेंस। तो मोटर व्हीकल और उनसे रिलेटेड services पर आपको ITC नहीं। तो मोटर व्हीकल एंड कन्वेंस वो हमें बता रखा है डेफिनेशन में क्या होता है, एक नॉर्मल तरीके से आप समझ। Motor vehicle exclude vehicle running upon fixed rails, तो ये मोटर व्हीकल में ट्रेन नहीं आ रही है। Special purpose vehicle for being used in factory और फॉर एनक्लोज्ड प्रीमाइस। मान लिया हमारी कोई ऐसी व्हीकल है जो फैक्ट्री के अंदर ही यूज होती है, सामान एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाती है, है ना, तो वो हमारे यहाँ पर मोटर व्हीकल के मतलब में। Vehicle with less than 4 wheels fitted with engine capacity up to 25 cc. Thus railway 2-3 vehicles engine capacity up to 25 cc, bicycle etc do not fall in the definition of motor. तो ये सब मोटर व्हीकल के मतलब में। Broadly, ITC is blocked on motor vehicle, vessel and aircraft with certain exceptions. तो मोटर व्हीकल, वेसल और एयरक्राफ्ट तीन चीजों पर है। मोटर व्हीकल में भी ट्रेन वगैरह नहीं है, साइकिल, ऑटो रिक्शा और टू व्हीलर नहीं है, पर मतलब उन पर ITC आपको मिल जाएगा। Further, ITC is also blocked on certain services related to motor vehicle, general insurance, servicing and repairment.
The basic principle is here is that the motor vehicle, aircraft and vessel on which ITC is blocked, the ITC on services, repair, maintenance is also blocked. अगर व्हीकल पर ITC नहीं मिल रहा है तो उनसे रिलेटेड services पे भी नहीं मिल रहा, अगर व्हीकल पे मिल रहा है तो services पे भी। The block credit related to motor vehicles, vessels and aircraft are discussed here under. सबसे पहले मोटर व्हीकल के बारे में बातचीत। तो goods and और service on which credit is blocked, motor vehicle for transportation of person with seating capacity is less than equal to 13 including driver. ठीक है, तो इन goods और services on which credit is blocked, इन पे ब्लॉक है, लेकिन कुछ एक्सेप्शन है, मतलब इन पे अलाउड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Ineligible motor vehicle when used for any of the following eligible purpose. मतलब कि वैसे तो मोटर व्हीकल पर अगर 13 लोगों के इक्वल या उससे कम कैपेसिटी है तो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पर्सन के लिए ना, मतलब ट्रांसपोर्टेशन ऑफ goods के लिए मोटर व्हीकल है वो अलाउड है। यहाँ पर क्या लिखा, motor vehicle for transportation of persons with capacity of less than equal to 13, और उसमें अलाउ नहीं है, लेकिन, लेकिन अगर वही व्हीकल हम making further taxable supply of such motor vehicle, that is trader of motor vehicle, अगर वो ट्रेडर है मोटर व्हीकल का तो उसको अलाउड है। Making taxable supply of transportation of passenger, is travel operator operating transportation services, तो उसे भी अलाउड है। और making taxable supply of imparting training on driving such motor vehicle, जैसे मोटर ड्राइविंग स्कूल्स है उन पर उनको भी अलाउड है। तो रिमार्क क्या है, ITC on ineligible motor vehicle use for any purpose other than the eligible is not allowed, मतलब इनके लिए अलाउड है, थर्ड पॉइंट में लिखा है, अदरवाइज अलाउड नहीं है। तो ITC on motor vehicle for transportation person with seating capacity more than 13 person use for any purpose is allowed, क्योंकि ये क्या रखा है, up to 13 is not allowed, तो more than 13 is always allowed, क्योंकि मोर देन 13 पर्सनल यूज के लिए नहीं होगी, वो तो बिजनेस यूज के लिए ही रहेगी।
ITC on motor vehicle other than the ineligible motor vehicle, that is motor vehicle used for transportation of goods, dumpers, etcetera used for purpose is allowed. कहने का मतलब ये है, ये कहना चाहते हैं मोटे तौर पे सोच देखो क्या है। सोच ये है कि अगर आप उससे बिजनेस कर रहे हो तो अलाउड है, क्योंकि बिजनेस करने पे आप माल बेचोगे, बनाओगे, supply करोगे, उस पे आप आउटपुट टैक्स दोगे तो ITC अलाउड है। लेकिन आपने एक कार खरीदी और कार घर पे खुद चला रहे हो, तो आप क्या इसे आगे बेच रहे हो? नहीं। क्या इससे आपको गवर्नमेंट को कोई आउटपुट टैक्स आ रहा है? नहीं। तो गवर्नमेंट आपको ITC देगी। ये लॉजिक सोचोगे तो आपको ये आराम से समझ। इसके बाद है वेसल एंड एयरक्राफ्ट। तो वेसल एंड एयरक्राफ्ट पर अलाउड नहीं है, क्योंकि कई लोग क्या करते हैं कि बड़े-बड़े लोग हैं, उन्होंने खरीद लिया अपने वेसल एयरक्राफ्ट, प्राइवेट जेट होते हैं, यूज कर रहे हैं अपने पर्सनल यूज के लिए, तो उन्हें अलाउ नहीं होगा। तो यहाँ क्या लिखा है, vessel aircraft when use for following purpose, taxable supply, taxable supply of passengers, making taxable supply of training, making taxable supply of flying, transportation of goods. तो मतलब कहने का मतलब ये है बिजनेस के लिए इस्तेमाल करो तो अलाउड है, पर्सनल यूज करो तो अलाउड नहीं है, सीधी सी बात है। और general insurance, servicing, repair, maintenance, अगर ITC जो खरीदने पे आपने दिया वो अलाउड है तो ये भी अलाउड है, वो ब्लॉक है तो ये भी ब्लॉक है, सीधी सी बात। लीजिंग, रेंटिंग और hiring of motor vehicle on ITC is not. तो अगर आप किराए वगैरह पर दे रहे हैं तो ITC अलाउ नहीं। Such services use for making an outward taxable supply of same category of services और element of taxable composite और मिक्स supply. तो ये कह रखा है कि such service when use for making the taxable, अगर हम इसको, अ, यूज कर रहे हैं, मतलब हमने किराए पर दिया है तो हमें ITC नहीं मिलेगा, लेकिन हमने इसे किराए पे लिया है ना, और इसे किराए पर लेकर हम आगे और काम कर रहे हैं जिससे टैक्सेबल supply हो रही है, तो हम उस पे ITC ले पाएँगे। तो हम ओनर नहीं है, हम किराए पे ले रहे हैं, किराए पर लेकर के हम टैक्स दे रहे हैं और आगे हम कर रहे हैं तो हमें मिल जाएगा, लेकिन हम ओनर हैं और किराए पे दे रहे हैं तो हमें ITC नहीं। और such service when provided by employer to its employee as a statutory obligation, government ने कहा है कि भैया आपको देना पड़ेगा, फैसिलिटी देनी पड़ेगी अपने एम्प्लॉयज को, और उस वजह से हम फैसिलिटी दे रहे हैं, तो ऐसी सिचुएशन में अलाउड है ना। तो ITC ऑन लीजिंग, रेंटिंग और hiring of motor vehicle On which ITC allowed is also allowed. ITC on leasing, renting और hiring of motor vehicle on which ITC is allowed. तो अगर हम किराए पर ले रहे हैं तो हमें अलाउड हो जाएगा आगे, है ना। ITC on such service is allowed on case of sub contract, that is when such services are used by taxpayer who is in the same line of business. मैंने आगे लीज पर लेकर आगे किराए पे दे दिया तो भी अलाउ हो। ITC on car purchase by manufacturing company for official use of its employee is blocked. क्योंकि मैं जो कार है उसको आगे पैसेंजर के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, as a, uh, tour and travel agent इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, तो ब्लॉक है ना। ये तो तभी अलाउड होता है जब मैं आगे उसको बिजनेस के लिए, goods वगैरह के लिए या पैसेंजर के लिए यूज कर रहा हूँ। ITC on car purchase by car dealer for sale to customer is allowed, तो अलाउड है क्योंकि आगे बेचने के लिए। ITC on car purchase by company engaged in renting out car for transportation passenger is allowed. ITC on car purchase by car driving school allowed. ITC on bus seating capacity 24% allowed क्योंकि वो तो 13 तक के लिए है। ट्रक अलाउड है क्योंकि goods के लिए है। ITC on aircraft purchase by manufacturing company for official use is block. मतलब पर्सनल यूज या ऑफिशियल यूज जिसकी वजह से आप आगे कोई कमाई नहीं कर रहे हो तो ब्लॉक है। एविएशन स्कूल है जो फ्लाइंग एयरक्राफ्ट ट्रेनिंग देते हैं उसे अलाउड है क्योंकि वो ट्रेनिंग दे के आगे पैसा लेंगे, उस पर आईटी, अम, आउटपुट टैक्स लगेगा, इसी की वजह से कमाई कर रहे हैं ना। ITC on general insurance taken on car use by employee not allowed क्योंकि वो एम्प्लॉय वाला वैसे भी अलाउड नहीं है तो उसका इंश्योरेंस भी अलाउड नहीं होगा। ITC on maintenance repair for truck allowed है क्योंकि ट्रक का वैसे भी अलाउड है तो मेंटेनेंस का भी अलाउड है। Car manufactured by manufacturing car dealer is allowed ITC क्योंकि वैसे भी अलाउड होता है। जेट परचेज किया है ऑफिशियल ट्रेवल के लिए ब्लॉक है तो इसके ऊपर इंश्योरेंस रिपेयर मेंटेनेंस भी ब्लॉक हो जाएगा। हम बात करते हैं food, beverages, outdoor catering, health service and other service. Food, beverages, outdoor catering, beauty treatment, health services, cosmetic plastic surgery, life insurance and health insurance.
अगर आप ये देखें तो ज्यादातर ये चीजें पर्सनल यूज में आती हैं ना। आप आउटडोर कैटरिंग कर रहे हैं तो आप घर के लिए दावत कर रहे हैं, ब्यूटी ट्रीटमेंट आप अपने ऊपर ले रहे हैं, हेल्थ service आप खुद ले रहे हैं, कॉस्मेटिक सर्जरी आप खुद कर रहे हैं, लाइफ इंश्योरेंस अपना ले रहे हैं, हेल्थ इंश्योरेंस अपना ले रहे हैं। तो जब आप उसे अपने पर्सनल यूज के लिए ले रहे हैं तो आपको ITC नहीं मिलेगा ना, लेकिन अगर उसी को बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो तो ITC मिल जाएगा। कैसे? Such goods and services use by registered person for making an outward taxable supply आपको मिल जाएगा, है ना। Such goods और services provided by employer to employee under statutory obligation मिल जाएगा, मजबूरी में आप दे रहे हो। तो कैसे? ITC on such goods and services allowed in case of sub contract, क्योंकि आप आगे supply के लिए कर रहे हो तो मिल जाएगा, है ना। और provided by employer to employee without any statutory obligation तो ब्लॉक है, क्योंकि स्टेचुरी ऑब्लिगेशन है तभी एम्प्लॉयर से एम्प्लॉय पर एग्जेम्प्ट। अब membership of club, health club क्या होता है? जनरली पर्सनल यूज के लिए होते हैं। तो यहाँ क्या लिखा है? प्लस ब्लॉक हो जाएगा, लेकिन such services provided by employer to employee inter statutory obligation तो अलाउड हो जाएगा। Travel benefit extended to employee on vacation such as leave और होम ट्रेवल कंसेशन, तो वो अगर स्टेचुरी ऑब्लिगेशन है तो एग्जेम्प्ट है, नहीं तो टैक्सेबल। तो यहाँ ब्रॉड सेंस में देखो कि अगर देखो चाहे वो व्हीकल्स हैं चाहे ये सारी सर्विसेज हैं, ये अगर आगे और कमाई के साधन पर इस्तेमाल हो रही है, डायरेक्टली इनसे कुछ कमाई हो रही है तो अलाउड है, नहीं तो नहीं। जैसे मैंने कार खरीदी, मैं अपने ऑफिस के लिए कार इस्तेमाल, मैं कार आगे टैक्सी की तरह चला रहा हूँ, तो सिंपल ऐसा फंडा सोचो। जो चीज मैंने खरीदी है अगर इससे मैं आउटपुट टैक्स जनरेट कर रहा हूँ और गवर्नमेंट को दे रहा हूँ तो ITC मिलेगा, नहीं तो क्योंकि फिर ये बेसिकली उसी के लिए यूज हो रही है। अब एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने फूड आइटम खरीदी है अपने कस्टमर को फ्री ऑफ कॉस्ट देने के लिए, तो मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है, मैं प्लांट एंड मशीनरी बनाता हूँ। अब प्लांट एंड मशीनरी बनाता हूँ, या एक बार समझो प्लांट एंड मशीनरी बनाता हूँ और कस्टमर मेरे पास आते हैं, मैं कहता हूँ खाना खा लो, कोई दिक्कत नहीं। तो प्लांट एंड मशीनरी के लिए जो फूड है ये इस्तेमाल नहीं होता, तो ये फूड आइटम पर ITC. ये कैटरर है, वो लुधियाना में मैरिज करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट है, तो मुझे एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है, A B and company a caterer has been awarded a contract for catering. The firm has given the contract for supply of snacks to be served in the marriage to CD a caterer. ITC on outdoor catering availed by ABC is allowed. अब देखो क्या बात है, यहाँ पर दो कंपनी है, एक ए बी एंड कंपनी और एक है सी डी एंड सन्स।
अब एबी एंड कंपनी ये आगे आउटसोर्स कर रही है, तो ये आगे दे रही है, तो ये बिजनेस के लिए यूज कर रही है, इसे मिल जाएगा। सीडी एंड सन्स एक्चुअल में वो दे रहे हैं जो पर्सनल यूज के लिए आगे इस्तेमाल हो तो नहीं मिलेगा। ITC on outdoor catering services availed by garment exporter for marketing event, तो क्या इस कैटरिंग से और कमाई हो रही है? तो नहीं मिलेगा। Outdoor catering is availed by company to run a free canteen in its factory, और फैक्ट्री एक्ट कहता है कि आपको कैंटीन सेटअप करनी पड़ेगी। तो जब स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट होती है, एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को कोई service दे रहा है तो अलाउड हो जाता है, तो फिर अलाउड हो जाए। Managing director of company has taken membership of a club, तो ये ब्लॉक है, ये आगे बिजनेस के लिए यूज नहीं हो रहा है। A company avail service of travel agency for organising a free vacation for top performing employees, block है क्योंकि कोई गवर्नमेंट के थ्रू जबरदस्ती नहीं कहा गया है। Work contract service for construction of immovable property, क्योंकि ये बात बोली थी कि जो है, अम, हम इमूवेबल प्रॉपर्टी पर gst तो लगा नहीं रहे, तो उस पर ITC क्यों दे दें, कैसे दे दें। तो वन मेजर input service जो है on which is blocked is input service related to construction activity like construction of office building, factory building etcetera, except in case person like builders, developer, क्योंकि उनका तो काम ही यही है। अब बिल्डर हैं तो आप बेच रहे हो, खरीद रहे हो, तो उनके लिए बात नहीं हो रही। However, ITC is available for routine construction related service like repair maintenance. Office में रिपेयर मेंटेनेंस होती है तो उसके लिए दिक्कत नहीं है, लेकिन जब कंस्ट्रक्शन हो रही है तो उसके लिए आपको नहीं मिलेगा। Thus broadly ITC of construction service is not available when expenses are capitalized in the books of account. Capital nature का खर्चा है तो उस पर नहीं मिलेगा। Here it needs to be noted that capitalization of an expense does not depend on whether the taxpayer is entitled to avail ITC, but on the basis of accounting standard and GAAP. आप ये नहीं कर सकते कि आप टैक्स ITC लेने के लिए झूठ मूठ को कैपिटलाइज कर दो, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से वो कैपिटलाइज होना चाहिए ना। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट पर, के हिसाब से वो कैपिटलाइज होना चाहिए, तभी तो करोगे।
Work contract has been defined in CGST Act. Essentially, work contract is composite supply involving goods and services. Work contract का मतलब कराते हैं। However, under GST law, तो यहाँ पर ओनली मूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड हम बात कर रहे हैं। Movable property, work contract movable immovable property दोनों से रिलेटेड हो सकता है, लेकिन जो ब्लॉक हुआ है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी। तो इमूवेबल प्रॉपर्टी का तो डिफाइन नहीं किया गया, लेकिन जनरली हम कहते हैं जो जन-, जमीन से अटैच है। जमीन से अटैच होने का मतलब rooted in the earth, just like trees, वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है ना, वॉल बिल्डिंग है ना, और परमानेंट वो बेनिफिशियल है। ये नहीं फर्नीचर मूवेबल होता है, इमूवेबल नहीं होता। आप ये नहीं कह सकते फर्नीचर जमीन पर रखा है तो वो इमूवेबल है। प्लांटेड मशीन इमूवेबल नहीं, जब अनटिल अनलेस वो ऐसी फिक्स हो गई कि हिलेगी नहीं, अदरवाइज वो सब मूवेबल में आ जाता है। तो अंडर gst लॉ एक composite supply of work is treated as a supply of services. तो जब हमने पढ़ा था composite supply, अ, स्केड्यूल सेकंड में कि क्या है supply ऑफ service और क्या है supply ऑफ goods, तो वहां पर लिखा था कि अगर हमारी composite supply है जिसमें हमारा कुछ माल भी जा रहा है और service भी जा रही है, तो वहां पर उसको हम, अ, supply ऑफ services. तो ITC on work contract services for construction of immovable properties block, ना? लेकिन उस सिचुएशन में कब है, if it is in input service for further supply of service, मतलब सब कॉन्ट्रैक्ट, तब मैं यही काम आगे कर रहा हूँ तो वो फिर तो मेरे लिए बिजनेस का ही पार्ट हो गया और उसी से ही कमाई कर रहा हूँ ना। तो ITC on work contract service, uh, can be availed only by the taxpayer who is the same line of business, same काम है तभी। और immovable properties plant and machine, जैसे प्लांट एंड मशीनरी के लिए दिक्कत है, अब वो है मूवेबल नहीं है, फिक्स्ड है नहीं है, तो इन्होंने कहा प्लांट एंड मशीनरी इमूवेबल नहीं मानी जाएगी एक तरीके से, क्योंकि वो, अ, प्लांट एंड मशीनरी जब जमीन से परमानेंट लगा देते हैं तो इमूवेबल हो जाती है, लेकिन ITC के लिए हम उसको मूवेबल ही ये कह सकते हैं। कंस्ट्रक्शन का मतलब क्या है? कंस्ट्रक्शन का मतलब रिकंस्ट्रक्शन होता है, रिनोवेशन, एडिशन होता है, ऑल्टरेशन होता है, रिपेयर होता है, लेकिन जितना कैपिटलाइज करा हाँ? तो रिकंस्ट्रक्शन, रिनोवेशन, एडिशन वगैरह अगर कैपिटलाइज नहीं करा है तो फिर वो हमारा कंस्ट्रक्शन के मीनिंग में नहीं आएगा, ब्लॉक नहीं होगा ना। Consequently, ITC on work contract service available for such construction not capitalized, whether for any immovable or for plant and would be allowed, फिर तो अलाउ हो जाएगी। अब प्लांट एंड मशीनरी का क्या मतलब है?
Plant and machinery क्या होती है वो definition. Thus ITC on work contract service availed by construction of eligible plant and machinery irrespective of the line of the business, क्योंकि उसे हमने, अ, इमूवेबल माना ही नहीं, है ना? और ITC on work contract services, uh, construction of, uh, machine fixed to earth by foundation would be allowed. However, ITC on work contract service for construction of telecommunication tower block है, क्योंकि टेलीकम्युनिकेशन टावर को प्लांट and मशीनरी नहीं माना गया, उसको कंस्ट्रक्शन ही। ITC on work contract service availed by software company for construction of its office is block. ये ऑफिस एक मूवेबल प्रॉपर्टी है। सीडीएन कंपनी वर्क कॉन्ट्रैक्टर हैं, उन्हें कॉन्ट्रैक्ट मिला, उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट और किसी को दे दिया, हो जाएगा। ITC on work contract service availed by automobile company for construction foundation on machinery allowed है machine. ITC on work contract availed by manufacturing for pipeline to laid out for construction of pi-, pipeline to be laid outside its factory, तो ये इमूवेबल प्रॉपर्टी मानी जाती है। लाइन बना रहे हैं आप, ब्लॉक हो जाएगी, कंस्ट्रक्शन वर्क है, ठीक है। एक cons-, consultancy firm ने वर्क कॉन्ट्रैक्ट लिया ऑफिस बिल्डिंग की रिपेयरिंग के लिए और ये टी एंड एल में डाला है तो रेवेन्यू नेचर है, आउट हो जाएगा। टेलीकम्युनिकेशन service ने अवेल करी है service repair of office building, company ने कैपिटलाइज कर दिया तो, तो रिपेयरिंग कैपिटलाइज कर दिया तो अलाउड नहीं है, नहीं तो self construction of immovable property आपने खुद बनाई है। तो so now we know the ITC on work contract service availed by taxpayer other than the work contractor for construction is not available, but the taxpayer ने goods और services कंस्ट्रक्शन अपने बिजनेस के लिए यूज करा without availing service of work contract, तो क्या होगा? मान लिया मैं खुद ही अपनी बिल्डिंग बना रहा हूँ, बनवा रहा हूँ, मतलब कोई कॉन्ट्रैक्ट से नहीं, नॉर्मल वर्कर से बनवा रहा हूँ। Answer is no, ITC is not allowed on goods or service received by taxable person for the construction of immovable property other than plant and machine. यहाँ पर भी plant and machine allowed है on his own account, even though such goods or services are used in the course or furtherance of business. मतलब मैं अपनी ऑफिस बिल्डिंग, फैक्ट्री बिल्डिंग के लिए बना रहा हूँ तो भी अलाउ नहीं, ठीक है। एक company buy cement tiles avail the service of architect for the construction of office block.
है ना। M N construction, cement, paint, iron ores, construction और कमर्शियल कॉम्प्लेक्स फॉर क्लाइंट। अब मैं किसी के लिए बिल्डिंग बना रहा हूँ और बिल्डिंग बेच रहा हूँ तो, तो अलाउड है, क्योंकि मैं प्रॉपर्टी डीलर या बिल्डर हूँ तो उसको तो अलाउड है। एक company buy cement, avail the service of architect for renovation, company ने ये खर्चा पी एंड एल में डाला है तो अलाउड। और यही ITC है automobile for construction foundation machinery, machinery तो अलाउड हो जाएगा, ठीक है ना। तो अगर हम वैसे पढ़ रहे थे केवल सेक्शन 17 तो नहीं आ रहा, लेकिन अब अगर हम इसको पढ़ रहे हैं तो inward supplies charge to tax under composition levy. आपको याद है कि हमने पढ़ा था कंपोजिशन करा सकते हैं ना, a supplier registered under composition can not collect customer से, वो टैक्स ही नहीं ले सकता और उसे ITC भी अलाउड होता ही नहीं है। Thus such supplier issue bill of supply and not a tax invoice. A composition supply pay lump sum tax at a specified rate on quarterly turnover, come rate होता है उस पर टैक्स का, उसे देना पड़ता है, लेकिन उसे अलाउड से टैक्स कलेक्ट करे, और जब वो टैक्स कलेक्ट ही नहीं करता है तो ITC भी उसको नहीं मिलता है। तो tax paid on good services on composition is not allowed. Since a composition supply can not collect from the supply, तो ऑब्वियसली है उसे ITC भी नहीं मिलता ना। तो no, nevertheless section 17 specifically broke the ITC on inward supply received by the composition supplier उसे inward supply received by non-resident taxable. Non-resident taxable person has been defined in CGST Act. Essentially, a non-resident taxable person has no fixed place of business in India. Huh? But उसने suppose supply करा है कुछ, tax paid on the goods or supply received by such non-resident taxable is not availed as ITC. However, tax paid by him on imported goods is allowed as ITC. तो लिखा है कि भैया नॉन रेजिडेंट जो है वो तो चलता फिरता इंसान है, उसे ITC ना, अगर उसने कोई import goods किया है इंडिया में और उस पे दिया है तो फिर ITC मिल जाएगा, अदरवाइज वो कोई भी। तो whereas ITC on goods imported by non resident taxable person is allowed and ITC on service imported by him is, तो यहाँ पर लिखा है कि goods जो है वो अवेलेबल नहीं है, लेकिन अगर import किया है उसने goods को तो उस पर ITC मिलेगा और service पर उसे नहीं मिलेगा, नॉर्मली वैसे भी नहीं मिलेगा। केवल एक ही सिचुएशन में ITC मिलेगा नॉन रेजिडेंट को अगर उसने goods import किया, अदरवाइज नहीं।
अगर आप इनवर्ड supply यूज करते हैं पर्सनल कंजम्पशन के लिए तो आपको ITC. हाँ, तो मेनली कंडीशन क्या है सेक्शन 16 में कि आप उसे बिजनेस के लिए यूज कर रहे हैं। अगर आप बिजनेस के लिए यूज नहीं कर रहे हैं तो आपको मिलेगा ही नहीं। पर्सनल कंजम्पशन के लिए specifically block. Personal consumption define नहीं है, लेकिन आप जनरल सेंस में non business uses personally. Mister X की ग्रोसरी है, उसने बिस्किट वगैरह राइस वीट सब कुछ है, उसने 10 किलो राइस खरीदा और अपने घर के लिए वीट खरीदा, consumption ITC. Free sample gifts goods lost stolen ex. अब आप कह सकते हैं हम फ्री सैंपल दे रहे हैं, ये तो हमारे बिजनेस की एक्टिविटी है, एडवर्टाइजमेंट है, तो आपको ITC मिलना चाहिए ना। गिफ्ट आप बिजनेस के लिए कर रहे हैं, चोरी हो गया, आप कह सकते हैं ये तो बिजनेस का एक पार्ट है, आपको मिलना चाहिए। तो इन्होंने कहा ठीक है, सेक्शन 17(5 में ब्लॉक कर देते, टेंशन खत्म। गिफ्ट दो, सैंपल दो, चोरी हो जाए, खो जाए, डेस्ट्रो हो जाए, आपके बेकार हो जाए पड़े पड़े, तो ITC. Respect of goods are disposed of by way of gift or sample is not available. Lost, stolen, destroyed or written off, बेकार हो गए तो भी नहीं। This is because principally ITC is available for the payment of tax on output supply. जब आउटपुट supply पे टैक्स ही नहीं है इन सब सिचुएशन में तो आपको ITC क्यों दे? जब टैक्स ही नहीं दे रहे तो ITC किस बात का मिलेगा भाई? आपने ना तो गिफ्ट पे कोई दिया टैक्स, ना सैंपल, फ्री सैंपल पर कोई आउटपुट टैक्स तो दे नहीं रहे। चोरी चकारी हो गई, खो गया तो क्या आउटपुट टैक्स दे रहे? नहीं, तो फिर आपको ITC किस खुशी में मिले? अब मीनिंग ऑफ गिफ्ट, गिफ्ट का क्या मतलब है यार? गिफ्ट का मतलब जो आप किसी को दे रहे हैं बिना उसके कोई सैंपल का मतलब भी आपको नॉर्मली पता है कि हम छोटा पार्ट देते हैं, उस पर लिखते हैं नोट फॉर सेल और कहते हैं कि भैया सैंपल करो ताकि हमारी सेल बढ़ सके, सैंपल बोलते हैं। है तो बिजनेस के लिए, लेकिन मिलेगा नहीं। ITC in the hands of supplier in respect of sale promotion scheme. तो सर्कुलर ने क्लैरिफाई करा कि entitlement of ITC in the hands of supplier in respect of various sales promotion scheme as under taxability of such scheme has been discussed in chapter 2 supply under GST and chapter 7. क्या लिखा है? सैंपल एंड फ्री गिफ्ट्स हैं, जैसे sample which are supplied free of cost without any consideration do not qualify as supply, that where the activity fall under the ambit of schedule 1 of the CGST. Schedule 1 क्या कहता है आपको?
शेड्यूल वन कहता है कि बिना कंसिडरेशन के भी supply माना जाएगा। अगर वो ऐसी सिचुएशन है और उसके ऊपर आपका gst लग गया तो आप एलिजिबल हो जाएँगे ना। ITC shall not be available to the supplier on the input, input services and capital goods to the extent they are used in relation to gift or free sample distributed without consideration. However, अगर ये एक्टिविटी supply के दायरे में आती है और उसके ऊपर आउटपुट gst लग गया, फिर आप ले लो ITC ना। भाई अगर आप ये तो नहीं कह सकते ना, एक तरफ आप कह रहे हो शेड्यूल वन में कंसिडरेशन नहीं है लेकिन हम इसे मानेंगे और आउटपुट टैक्स लगाएँगे। अब आउटपुट gst लगाओगे तो भैया ITC देने से मना कैसे करोगे? समझ में आ रही है बात? Buy one get one free offer. This is not an individual supply of free goods, but a case of two or more individual supply where a single price is being charged. It can at least the treated as a supplying of two goods for one price. एक के साथ एक free. Taxability of such supply will be dependent upon whether the supply is a composite or mixed supply. The rate of tax क्या है? तो याद है composite supply में मेन आइटम क्या टैक्स होता है, मिक्स supply में हाईएस्ट rate होता है। तो यहाँ लिखा ITC shall be available to the supply service और capital goods use to supply such offer. तो ये क्या रखा है, बेच तो रही हो यार, फ्री में थोड़ी ना दे रहे हो, तो जो आपका लग तो रही है इस पे, तो आपको ITC मिल जाएगी, कोई टेंशन ही नहीं है। कई बार हम डिस्काउंट देते हैं, दो खरीदो तो तीस परसेंट, तीन खरीदो तीस परसेंट, चार खरीदो, ऐसा कुछ डिस्काउंट भी देते हैं। Discount including buy more save more offer. Discount offer by the supplier to the customer buy more shall be exclude to determine the value supply, वो तो डिस्काउंट तो माइनस ही हो जाएगा, है ना। Including the reversal of ITC by the recipient of supply as in attributable to the discount on the basis of document issued. मान लिया ऐसा होता है, आपने मेरे से कहा पूरे साल में दस लाख का माल खरीद लोगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। मैंने एक लाख का माल खरीदा, दो लाख का माल खरीदा, साल खत्म होते होते पता चलेगा। अब मैं तो ITC क्लेम करता जा रहा हूँ, क्योंकि मैंने एक लाख का माल खरीदा, एक लाख पर ITC क्लेम कर लिया, दो लाख का खरीदा कर लिया। जब लास्ट में आया और पता चला टेन परसेंट डिस्काउंट है, तो जो लाख का माल खरीदा था वो तो नब्बे का रह गया, तो लिखा उसको तो reverse करना पड़ेगा ना। However, the supplier shall be entitled to avail the ITC for such input in relation to the supply of goods or service or both on such discount. तो कहने का मतलब है उसको रिवर्सल करना पड़ेगा जो डिस्काउंट हो रहा है। सेकेंडरी डिस्काउंट क्या होता है? या discount not on at the time of discount.
सॉरी, यहाँ पर लिखा है बाय मोर और सेव मोर है scheme and post supply volume discount establish before और at the time shall be excluded to determine the value of the supply. तो यहाँ लिखा है कि reversal by the recipient of the S is attributable to the discount on the basis document issued by. मतलब कहने का मतलब यह है कि अगर आपने ज़्यादा क्लेम, अ, कर लिया तो reverse करना पड़ेगा, नहीं तो ITC उतने पे ही मिलेगा जो सप्लायर। यही बात है यहाँ सेकेंडरी डिस्काउंट, वही जो बात है पहले नहीं पता था लास्ट में पता है। लिखा है these are the discount which are not known at the time of supply और supplier are offered after the supply is already over. The discount shall not be excluded while determining the value of supply. There is no impact on availability or otherwise of ITC in the hands of supplier in this case. तो यहाँ लिखा ITC reversal when return of time expired medicine drugs और तो यहाँ लिखा है कि अगर <coughs> अगर आपका इनवॉइस बनाते हुए डिस्काउंट हो गया तो उसे reverse कर दीजिए, और अगर उस समय डिस्काउंट वगैरह नहीं हुआ है तो यहाँ लिखा sir discount shall not be excluded while determine the value of supply. तो क्या रखा है, अगर सेकेंडरी डिस्काउंट है तो मत करो, ठीक है, तो उस सिचुएशन में मत करो। अब यहाँ पर क्या है, ITC reversal when return of time medicine drugs are treated as a The common trade practice in the pharma sector is that drugs or medicine are sold by the manufacturer to the wholesaler, by the wholesaler to the retailer on the basis of, um, bill of supply. Such goods have a defined life which is normally referred to as a date of expiry. Such goods which has crossed their date of expiry are referred to time expired goods and returned to the manufacturer on account of expiry through the supply chain. अब मैंने आपको माल दिया, <clears throat> दवाई दी, अब उस दवाई के ऊपर एक डेट है, एक्सपायरी डेट। अब उस तो एक्सपायरी डेट में क्या रहता है कि मैंने आपको माल दिया, फिर डेट डाली है, मैं आगे माल दिया, आगे माल दिया, और ये है कि एक्सपायरी वापस हो जाएगी। एक्सपायरी वापस हो जाएगी तो हम टाइम देते हैं, एक्सपायरी डेट के छः महीने तक हम वापस लें, ऐसा। तो यहाँ लिखा है clarified that the retailer wholesaler can return the time expired goods either by treating the same as fresh supply और बाय इशूइंग ए क्रेडिट। तो या तो क्या होता है उस माल के बदले में माल बदल के, या फिर एक क्रेडिट नोट, तो माल बदल के माल बदल लो, कर लो, तो जो फ्रेश supply है वो पुराने के बदले में नया हो जाता है ना। अगर रिटर्न हो रहा है, return of time expired goods by treating the same as a fresh supply, तो क्या होगा, in case the person returning the time expired goods is a registered person, He may at his option return the said goods by treating it as a fresh supply and thereby issue a invoice for the same. The value of said goods as shown in the invoice on the basis of which the goods are supplied earlier may be taken as value of return supply. Wholesaler or manufacturer as the case may be, whose recipient of such return supply shall be eligible to ITC. The goods levied on said supply subject to the fulfillment of condition. ये क्या कहना चाह रहे हैं? ये ए ने बी को माल बेचा, बी ने वापस करा, तो बी से कह रहा है आप इसे supply मान लो, supply मान लो तो इस पे क्या लगाओगे आप? आपने जो दिया था उस पर ITC ले लो। अब आपके लिए क्या है ये, ए के लिए क्या है ये input, ये ITC ले लो। कहने का मतलब बात वही हो जाएगी। आप ऐसा कर लो, in case the person returning the time expired goods is a composition tax payer, उसे तो अलाउ नहीं है। He may return the said goods by issuing a bill of supply, क्योंकि टैक्स इनवॉइस तो इशू नहीं कर सकता ना। MPA tax at the rate applicable to a composite supply, इस scenario there will be no availability of ITC. तो भैया अगर वो composition है तो उसे नहीं मिल पाए। In case the person returning the time expired goods is a unregistered person, अब अनरजिस्टर्ड है तो वो तो टैक्स इनवॉइस दे ही नहीं सकता ना, तो उसे क्या करना पड़ेगा, उसे ITC विदाउट चार्जिंग टैक्स वो देगा और ITC उस पर नहीं मिलता। Where the goods returned by retailer as a fresh supply are destroyed by the manufacturer, he, he or she is required to reverse the ITC the return supply. अब देखो क्या है, ए ने किसे दिया, बी को, बी ने इसे वापस कर दिया और इसने क्या लगा दिया, इसके लिए क्या ये input, लेकिन इसने इस माल पे आग लगा दी, तो क्या माल बेचा ये, तो ITC ब्लॉक हो गया ये, तो, तो ये ITC नहीं ले सकता, ठीक है ना। सीधी सी बात है, वो रिवर्सल होगा बस इसके लिए ना। और एक ही जेब से तो टैक्स गया ही नहीं था, उसने तो ITC पहले ले लिया था ना। It is pertinent to mention that the ITC is required to be reversed in such scenario, क्योंकि वो जो है वो मैन्युफैक्चर एक्सपायर्ड goods से रिलेटेड है, तो, तो यहाँ पर लिखा है द क्लैरिफिकेशन में also applicable to return of goods for reason other than the time expired. देखो, if a manufacturer has availed ITC of 10 rupees at the time of manufacturing medicine, 100 रुपए की मेडिसिन है, 10 रुपए का ITC ले लिया। At the time of return of such medicine on account of expiry, ITC available to manufacturer On the basis of fresh invoice issue is 15, क्योंकि अब क्या ए ने बी को दिया था तो कितना टैक्स लगाया था, 10। बी आगे बेचता है ना लोगों को, ये तो महँगा बेचता होगा ना। अब इसको अगर फ्रेश supply मान रहे हैं, इसका rate ज्यादा है तो इसने 15 रुपए लगा दिए। तो so when the time expired are destroyed by the manufacturer, तो he would be required to reverse ITC of 15। तो ये क्लेरिफाई कर रहा है कि इसने ITC कितना लिया है, तो 15 reverse करेगा ना कि 10 रुपए, है ना। Tax paid in fraud cases, detention और कॉन्फिगेशन एक्सेट्रा। अगर टैक्स दिया है क्योंकि आपने फ्रॉड करा, किसी वजह से पकड़े गए, उस पर टैक्स दिया है तो उस पर आपको ITC, मतलब गवर्नमेंट ने छापा मारा, कुछ हुआ और आपका टैक्स चोरी पकड़ी गई और आप पर लगा टैक्स, अब आपको जी मैं तो ITC क्लेम करूँगा, नहीं, ITC नहीं मिलेगा, ठीक है। इवेजन ऑफ टैक्स के केस में पकड़े जाने पर आप जो टैक्स देंगे उस पर आपको ITC ध्यान रखिए। तो ये था हमारा, अ, सेक्शन 17, और इसमें मेनली है आपका ब्लॉक्ड सेक्शन 17(5), ये काफ़ी अच्छे से हमने देखा बाद में क्या क्या चीज़ें लॉजिक के साथ देखा, तो आपको याद रखना सेक्शन 16 17। नेक्स्ट क्लास में हम सेक्शन स्पेशल सर्कमस्टेंस में जो।